Hi everyone, welcome to my channel Nandita's kitchen diary. तो आज हम इस वीडियो में बनाएंगे भरवा टिंडे। तो सबसे पहले टिंडे छील करके हम उनका इस तरीके से कैप काट लेंगे और उसके बाद हम जो इसका जो पल्प है, जो सॉफ्ट पार्ट होता है अंदर का, वो हम इस तरह से स्कूप आउट कर लेंगे और अंदर से इसको बिल्कुल क्लीन कर लेंगे, जिससे इसमें फिलिंग करने की जगह बच जाए। जो हम इसकी अभी फिलिंग बनाएंगे उसे भरने के लिए जगह बन जाए अच्छे से। तो ये आप देख सकते हैं मैं कितने अच्छे तरीके से कर रही हूँ और कहीं से भी टिंडे को तोड़ना नहीं है, कोई कटना फटना नहीं चाहिए, वरना आपकी जो फिलिंग होगी वो बाहर निकल जाएगी। और जैसे हम टिंडों को स्कूप आउट कर लेंगे, जो उसकी कैप होगी साथ ही साथ उसके ऊपर रख देंगे ताकि वो मिक्स किसी और टिंडे के साथ ना हो। तो ये आप देख सकते हैं मैं दूसरा टिंडा भी कितने अच्छे से स्कूप आउट कर रही हूँ और जो इसका जो अच्छे से इसका पल्प निकाल करके मैंने इसे कैप लगाकर रख दिया है। इसी तरीके से हम बाकी टिंडे भी इसका पल्प निकाल करके इन्हें अच्छे से क्लीन करके और इसको वापस कैप लगा करके रख देंगे। देख सकते हैं मैं कितना इजीली कर रही हूँ, ऐसे ही आप करेंगे, कोई जल्दबाजी नहीं करेंगे क्योंकि जल्दबाजी करने से टिंडे टूट जाएंगे। तो ये आप देख सकते हैं मैंने सारे टिंडे अच्छे से इनका पल्प निकाल लिया है और इन्हें साइड में करके रख देंगे। अब हम पहले जो इसका पल्प है इनको अच्छे से बारीक बारीक काट लेंगे कुछ इस तरीके से, क्योंकि जो टिंडे के अंदर हम फिलिंग करेंगे तो उसके अंदर हम इतने बड़े बड़ा पल्प का पीस नहीं डालेंगे, सो इसे हम बारीक बारीक चॉप कर लेंगे। और ऐसे ही हम दो प्याज भी चॉप कर लेंगे फिलिंग के लिए। हरी मिर्च डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप पसंद करते हैं तो इसे डालिए, अदरवाइज़ इसे स्किप कर दीजिए। तो यहाँ पर मैंने हरी मिर्च और टिंडे का पल्प और साथ में प्याज चॉप करके रख लिए हैं। अब हम तड़के की तैयारी करेंगे। तो यहाँ पर भी मैंने दो प्याज काट के रख लिए हैं और साथ में अदरक को चॉप कर लिया है। तो बस अब हम एक कुकर में दो करछी के करीब देसी घी डालेंगे और उसके अंदर हम डालेंगे फिर प्याज, और प्याज को हम धीमी धीमी आंच पर हम इसे फ्राई करेंगे कुछ इस तरीके से। हम बिल्कुल भी हाई फ्लेम नहीं करेंगे प्याज फ्राई करते वक्त, अदरवाइज़ क्या होगा कि प्याज जल जाते हैं। इसके बाद हम इसमें जब प्याज थोड़ा थोड़ा गोल्डन होना स्टार्ट होगा तो हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ अदरक और इसे भी धीमी आंच पर प्याज के साथ भून लेंगे। तो आप देख सकते हैं कितना सुंदर कलर आ रहा है। तो बस इस वक्त हम डालेंगे इसमें थोड़ी सी हल्दी पानी के साथ, क्योंकि इसमें कलर चाहिए और कलर बहुत सुंदर आता है जो अगर हम हल्दी पहले डालें तो। तो बस साथ ही पानी डाल दिया है ताकि हल्दी जले नहीं और इसे अच्छे से भून लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे नमक और लाल मिर्च और इसे भी मसाले के साथ अच्छे से भून लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर अच्छे से मसाला भुन चुका है, घी मसाले से अलग हो गया है। तो अब, अब जो फिलिंग के लिए हमने तैयारी करके रखी हुई है उसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ अदरक भी मिक्स करेंगे और साथ में डालेंगे नमक, मिर्च और गरम मसाला।
मसालों की क्वांटिटी थोड़ी सी कंट्रोल करके रखनी है क्योंकि जो ग्रेवी है उसमें भी मसाला होता है तो ऐसा ना हो कि बहुत ज़्यादा स्पाइसी हो जाए। आप सोच रहे होंगे ये मैंने पहले क्यों नहीं इसमें मसाले मिक्स किए, क्योंकि पानी छोड़ देते हैं जब तक ग्रेवी बनती है। तो इस तरीके से हम इसमें मसाले मिक्स करके अच्छे से टिंडे में भर देंगे और इसे टूथपिक से बंद कर देंगे। तो ये देखिए कितने आसानी से कितनी अच्छी फीलिंग भरी जा रही है। कोई ऐसा नहीं है कि बहुत कम कम फीलिंग है, बहुत अच्छे से इसको हम इससे भरेंगे और इसे फिर हम टूथपिक से लॉक कर देंगे। टूथपिक से हम लॉक इसलिए करेंगे क्योंकि इसकी कैप नहीं हटेगी और जो फिलिंग होगी वो अंदर ही सील हो जाएगी। तो ये आप देख सकते हैं मैं कितने आसानी से और अच्छे से कर रही हूँ, वैसे ही अब आपको भी करना है। तो देख लीजिए इसे भी मैंने अच्छे से इसे टूथपिक लगा दी है और इस तरीके से हमने सारे टिंडे भर के तैयार कर लिए हैं। अब इन सभी टिंडों को एक एक करके मैंने ग्रेवी में डाल दिया है। जब मैं ग्रेवी में डाल रही थी टिंडे तो उस टाइम पे कैमरा ऑन करना भूल गई, जिससे वजह से वो शूट नहीं हो पाया। तो बस उसके बाद हमने इसे प्रेशर कुकर में डाल करके विसल लगा लेंगे और तीन से चार विसल में टिंडे अच्छे से गल जाते हैं। तो देखिए कितनी अच्छे से टिंडे गल गए हैं, देख के ही पता लग रहा है। तो बस इसके बाद हम इसमें दो चम्मच के करीब दही फेंट करके डाल देंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि यार ये दही इसमें मिक्स कैसे होगा, लेकिन जैसे ग्रेवी बॉईल होती जाएगी और आप धीरे धीरे चम्मच से इसे हिलाते जाएँगे, वैसे ही अच्छे से ये इसमें ग्रेवी के साथ मिक्स हो जाएगा और बहुत ही अच्छा फ्लेवर देगा। साथ में हम डालेंगे ऊपर से गरम मसाला। तो गरम मसाले की क्वांटिटी आप अपने आप हिसाब से देख लीजिएगा कि क्योंकि मैंने आपको बताया कि इसकी जो फिलिंग है उसके अंदर भी हमने गरम मसाला ऐड किया है। तो बस उसी हिसाब से आप इसे अच्छे से बॉईल कर लीजिए इसमें मसाले मिक्स करके। और और अब हम इन सभी को अच्छे से पाँच से सात मिनट के लिए लो फ्लेम पे अच्छे से बॉईल करेंगे, जिससे कि ग्रेवी में जो अभी हमने दही मिक्स किया है वो अच्छे से अपना फ्लेवर छोड़ दे। तो अब हम यहाँ पे टिंडे अच्छे से इसे बॉईल कर रहे हैं, ये आप देख सकते हैं इसमें धीरे धीरे बॉईल आना शुरू हो गया है। तो बस हमारे टिंडे बनकर तैयार हैं और अब हम इन्हें एक एक करके एक बाउल में सबसे पहले हम टिंडे सॉफ्टली बहुत ही केयरफुली हम इसे बाउल में निकाल लेंगे कुछ इस तरीके से, ये आप देख सकते हैं। और इसके बाद हम इसमें ऊपर से ग्रेवी ऐड करेंगे। अब यहाँ पर टिंडे सारे बाउल में आ गए हैं, तो अब हम इसमें ऊपर से ऐड करेंगे ग्रेवी। ग्रेवी हम ऊपर से ऐड इसलिए कर रहे हैं क्योंकि जो टिंडे का जो ग्रेवी का मसाला होगा वो टिंडों पर आराम से एडजस्ट हो जाएगा और बहुत ही अच्छा फ्लेवर देगा। और बस फिर क्या है, ऊपर से डालेंगे धनिया पत्ती और ये लीजिए बनकर तैयार है गर्मा गर्म भरवा टिंडे। और ये इतने टेस्टी बनते हैं ना कि कोई भी इन्हें मना नहीं कर पाएगा। तो एक बार ट्राई तो करना बनता ही है। सो प्लीज़ अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो please subscribe my channel and like, share, comment and enjoy every moment of your life.